धन्बाग पब्लिक स्कूल में प्रांच आपके समझ एक कहानी पेश कर रहा है जो पूरे देश में चल रहे पीएंग पनिकर नाशनल रीडिंग मिशिन मुव्मेंट का एक हिस्सा है जिसके माध्यम से वर्ष 2022 तक 300 मिलियन अंडर प्रिविलिश्ट पॉप्योलेशन के बीच रीडिंग और डिजिटल रीडिंग को पहुँचाया जा सके तो आज की कहानी मैं वर्षा क्लास 11 आर्ट्स की छात्रा आप सब के समझ प्रस्तत करने जा रही हूं एक दिन प्रातहकाय बहुत सारे भिख्षुक भगवान बुद्ध का प्रवचन सुनने के लिए बैठे थे बुद्ध समय पर सभा में पहुँचे पर आज शिश्यों ने देखकर चकित थे क्यूंकि आज पहली बार वे अपने हाथ में कुछ लेकर आये थे करीब आने पर शिश्यों ने देखा कि उनके हाथ में रसी थी बुद्ध ने आसन ग्रहन किया और बिना किसी से कुछ कहे चुप चाप रसी में गाठे लगाने लगे वहाँ उपस्थित सभी लोग यह देखकर यह सोच रहे थे कि अब बुद्ध आगे क्या करेंगे तभी बुद्ध ने सभी से एक प्रश्न किया मैंने इस रसी में तीन गाठे लगा दी हैं अब मैं आपसे यह जानना चाहता हूं कि क्या यह वही रसी है जो गाठे लगाने से पूर्व थी एक शिश्य ने उत्तर में कहा गुरुजी इसका उत्तर देना थोड़ा कठिन है वास्तव में यह हमारे देखने के तरीके पर निर्भर है एक तृष्टी कूण से देखे तो यह वही है इसमें कोई बदलाव नहीं आया है पर दूसरी तरफ से देखे तो अब इसमें तीन गाठे लगी हुई है जो पहले नहीं थी अतहर इसे बदला हुआ कह सकते हैं पर यह बात पर द्यान देने वाली है कि बाहर से भले ही बदली हुई प्रतीत हो पर अंदर से तो यह वही है जो पहले थी इसका बुनियादी स्वरू अब परिवर्तित है सत्य है बुद्ध ने कहा अब मैं इन गाठो को खोल देता हूं यह कहकर बुद्ध रसी के दोनों सिरों को एक दूसरे से दूर खीचने लगे उन्होंने कहा तुम्हीं क्या लगता है इस तरह इन्हें खीचने से क्या मैं इन गाठों को खोल सकता हूं नहीं ऐसा करने से तो ये और भी कश जाएंगी और इन्हीं खूलना और भी मुश्किल हो जाएगा शिश्य ने श्री ग्रता से उत्तर दिया सही है बुद्ध ने कहा अब एक आखरी प्रशन बताओ इन गाठों को खोलने के लिए हमें क्या करना होगा शिश्य बोला इसके लिए हमें इन गाठों को गौर से देखना होगा ताकि हम जान सके कि इन्हें कैसे लगाया गया था फिर हम इन्हें खोलने का प्रयास कर सकते हैं मैं यही तो सुनना चाहता था, मूल प्रश्न यही है कि जिस समस्या में तुम फसे हो वास्तव में उसका कारण क्या है, कारण जाने बिना निवारण असंभव है, मैं देखता हूं कि अधिकतर लोग बिना कारण जाने ही निवारण करना चाहते हैं, लोग मुझसे ये नहीं पूछते कि मुझे क्रोध क्यूं आता है, लोग पूछते हैं कि मैं अपने क्रोध का अंत कैसे करूं, कोई मुझसे ये प्रश्न नहीं करता कि मेरे अंदर अहंकार का बीच कहां से आया, लोग पूछते हैं मैं अपना अहंकार खत्म कैसे करूं, प्रिय शिश्यों जिस प्रकार रसी में गाठ लचाने पर भी उसका बुनियादी स्वरूप नहीं बदलता उसी प्रकार मनुष्य में भी कुछ विकार आ जाने से अच्छाई के बीज खत्म नहीं होते जिस तरह हम रसी की गाठे खोल सकते हैं वैसे ही हम मनुश्य की समस्याएं भी हल कर सकते हैं इस बात को समझो कि जीवन हैं तो समस्याएं भी होंगी ही और समस्याएं हैं तो उसका समाधान भी अवश्य होगा आवशक्ता सिर्फ इस पात की है कि हम किसी भी समस्या के कारण को अच्छी तरह से ले निवारण स्वतर ही प्राप्त हो जाएगा भागवान पुद्ध ने अपनी बात पूरी की धनबाद पब्लिक स्कूल आपसे अपील करता है कि आप फी एक कहानी पढ़े और उसे रिकॉर्ड करें और अपने दस रिलेटब्स और फ्रेंट्स को भेजें चलिए इस रीड और ग्रो मैसेज को पहलाएं अगले संडे हम फिर लोटेंगे एक नई कहानी के साथ तब तक री